अनुच के लिए अनुपमा हुई एमोशनल अनुच को कहा थांक यू दोनों हुए फिर एक क्या है पूरी ख़बर आई ये जानते हैं अनुपमा की कहानी एक बहुत ही बड़ा मोड लेने वाली है जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि अनुपमा को पता चल गया है कि अनुच उनसे 26 साल से प्यार करते आए हैं ये बात सुन अनुपमा परिशान जरूर होती है लेकिन धीरे धीरे पिछली बातों को याद कर अनुपमा को एहसास होता है कि अनुच एक अच्छे इंसान है और उनकी महबत पाक है सारे तमाशे खतम होने के बाद अनुपमा अनुच से मिल ले गई जहां दोनों ने हाथ मिलाया और अनुपमा ने अनुच से कहा थैंक्यू मुझे इतना प्यार करने के लिए अनुच ये बात सुन खुशी से फूले नहीं समा पा रहे थे वही जहां दोनों के बीच चीज़े ठीक हो रही है वही वनराज एक नई साजिश के लिए तैयार है जी हां वनराज शाहाउस से निकल कर सूरत के लिए रवाना हो गए है जिससे ये अंदाज लगा जा सकता है कि वो जरूर अनुच के पास्ट के बारे में पता करने गए है क्या लगता है आपको अनुच अनुपमा हो पाएंगे एक अपनी राए हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं and also do like, follow and subscribe to Telly Masala on Facebook, Instagram and YouTube.